अत्रवली चेत्र के ग्राम बिधीपूर में लागडाउन में फसे बाराती 19 दिनों से दुलहन घर पर है अभी तग विदाई नहीं हो सकी है ग्राम बिधीपूर में नर्पत सिंगार की बेटी की 22 मार्च को साधी थी बरात जारखन के धनवाद जिले के तैसील लोब चांची के ग्राम बैली से आई थी दुलह समेद 12 लोग फसे हुए है प्रसासन की तरब से एक समय खाना उपलब्द कराया जा रहा है प्रधार मंत्री ने अपने संबोधन में एक दिन का कर्फ्यू लगाया दिया था उमीद थी कि 23 मार्ज को खुल जाएगा लेकिन ऐसा नहीं हुआ अलिगर से रिंकु सर्मा की एक रिपोर्ट है मैं आपको मैरेनाम विजय कमान मेंना आप इहां पर जसासाई थी तो किस वज़े साइथि या 22 निक ले करते हैं लुछ तो बाद ऑन दिखन पीरत और तकम रहा करते मूंगर उप्तों के बाद से सतारी को कि 47 अरे किन वह को 7 को शुब को और फिर लोक्टवन हो जाने के बा वर्ट्रम आपको कोई परिशानी अपर मों कबसक अब भाते बावा इसे को三 li बस कफाने बेंट केया हिर हैं। इसले परिशानी है के भैश कोम थेच आ रहे हैं कि तो लह लोग किसी तरा से जह घर जाएं। पाप मेरा मुखलाल मातो हूँ आप यहां पर सादिम आए थे जी आप यहां पर कोई समस्या समस्या तो नहीं है पंदी जी हम लों को खना किलाल है लेगिन जब 5-6 दिन हम पंदी जी खिलाए तो जब पहाल आई सरकार के तरफ से तो हमने विदन किया कि कुछ हैल पर जाता त पंदी जी का आठेक बजट थोड़ा कम होता थे खाने वाले आ जाना मिल जागा प्रेकर तो अभी तम जैते तहीं और वाले चंदड यह समख्याशल आपको इहां से रहने में जैसे रहने में बेखत नहीं है लेकिन हम लोग को समस्या कि 15 तारीख को लिगाई दो यह सरकार जू व्यक्ति आपके यहां पर आई वे किस वज़ेश आए थी ये बाईस तारी की बेटी की साधी थी उस माध्यम पे ये तीस तारी को हमारे प्रवार में आएगे क्या नाम था लड़की का तो कहां से आए थी ये जार खंड जिला धनवाद और वैली गाम से आए